नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel KNC KUSUM NET CLASSES में। तो जो लोग अच्छे हैं वो तो ठीक हैं, और जो लोग अच्छे नहीं हैं वो सबसे पहले अपने हेल्थ का ध्यान रखें, उसके बाद अपने करियर का ध्यान रखें और तीसरे नंबर पे अपने जीवन से जुड़ी हुई अन्य चीज़ों का ध्यान रखें। तो आइए सबसे पहले आप UGC NET paper one का सिलेबस निकालिए और आज हम लोग बात करेंगे एक नए टॉपिक पे। तो आप सिलेबस निकालेंगे, उसमें जाएं चैप्टर यूनिट नंबर सिक्स पे, यूनिट नंबर फोर पे, सिक्स नहीं फोर पे, वहाँ पे आपको मिलेगा कम्युनिकेशन। तो यदि आप हमारे पुराने छात्र हैं तो आपको पता होगा कि हम लोग पिछले पाँच लेक्चर से एक नई सीरीज पे बात कर रहे हैं, जिसमें हम लोग चर्चा कर रहे हैं UGC NET paper one के वैसे महत्वपूर्ण टॉपिक्स जिनसे यूजीसी नेट के एग्जामिनेशन में हमेशा सवाल पूछे जाते हैं। तो कुछ टॉपिक्स थे जिस पे हम लोगों ने चर्चा किया था, जैसे रिसर्च एप्टीट्यूड के कुछ टॉपिक्स थे, स्टेप ऑफ रिसर्च हो या फिर टाइप्स ऑफ रिसर्च हो या फिर सिंपोजियम से रिलेटेड, वर्कशॉप से रिलेटेड जो सवाल पूछे जाते हैं, उन तमाम सारे सवालों पे, उन तमाम सारे टॉपिक्स पे हमने चर्चा की थी। उसके बाद हम लोगों ने बात किया था Logical Reasoning के बारे में। तो Logical Reasoning पे भी हम लोगों ने दो लेक्चर किया था, उसमें भी महत्वपूर्ण जो सवाल पूछे जाते हैं, जो डिफिनेशंस हैं, जो टाइप्स हैं, उसके बारे में बात किया था। आज हम लोग बात करेंगे कम्युनिकेशन के बारे में कि कम समय में कम्युनिकेशन को कैसे तैयार किया जा सकता है। और चूँकि कम्युनिकेशन से भी ये लोग पांच सवाल पूछते हैं, तो वो पांच सवाल कहाँ से पूछते हैं सबसे पहले उसको देखते हैं, उसके बाद एक टॉपिक को आज हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, कम्युनिकेशन से पांच सवाल ये लोग हमेशा पूछते हैं, तो देख लो कि पांच सवाल ये लोग पूछते कहाँ से हैं, ताकि आप कवर कर लेना, क्योंकि कम समय में हमें जेआरएफ करना है, इस बात को ध्यान रखना। एक तो कम्युनिकेशन का जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कम्युनिकेशन होता क्या है, नेचर ऑफ कम्युनिकेशन क्या है, सेंडर से पूछते हैं, रिसीवर से पूछते हैं, मैसेज क्या होता है, मैसेज कोड, कोड कैसे करते हैं जिसको इनकोडर बोलते हैं, डिकोडर बोलते हैं, उससे एक सवाल पूछते हैं। और एक सवाल इनका बहुत फेवरेट है कि बताओ कम्युनिकेशन जो शब्द है उसकी इटिमोलॉजी जो है, व्युत्पत्ति जिसको हिंदी में बोलते हैं, वह कहाँ से हुआ है। जैसे इसका लैटिन शब्द से हुआ है कम्युनिस्ट से, जिसका मतलब होता है कम्यून, मतलब सामान्य, मतलब जनरल, ठीक। तो एक सवाल इन लोगों का यहाँ से एकदम फिक्स है, ये लोग पूछते ही हैं, आप प्रीवियस ईयर का उठा करके देखोगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक। दूसरे नंबर पे यदि देखते हैं तो कम्युनिकेशन में दूसरा सवाल ये लोग पूछते हैं क्लासरूम कम्युनिकेशन से।
क्लासरूम कम्युनिकेशन से। क्लासरूम कम्युनिकेशन हमने आपको टीचिंग एप्टीट्यूड में भी पढ़ाया था। यदि आपने टीचिंग एप्टीट्यूड के उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और वहां से आपको तमाम सारे वीडियो मिल जाएंगे। और यदि आप प्लेलिस्ट में नहीं जाना चाहते हो तो आप यूट्यूब पे डायरेक्ट सर्च कर सकते हो teaching aptitude by Amrit Raj, और वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको देख लीजिएगा। तीसरा ये लोग सवाल करते हैं एक टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन से, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन से, जिसके बारे में आज हम लोग अभी चर्चा करेंगे। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन से करते हैं। और चौथा जो एक सवाल ये लोग करते हैं वो होता है बैरियर से, ठीक है, किससे? बैरियर से। बैरियर क्या होता है? बैरियर मतलब अवरोध, जिसको हिंदी में बोलते हैं। यानी कि जब हम लोग किसी से संवाद करते हैं तो संवाद करने में जिन जिन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जो भी अवरोध चल करके आते हैं, उन तमाम सारे चीज़ों को हम लोग बैरियर्स वाले चैप्टर में पढ़ते हैं। तो यहाँ से एक सवाल ये लोग यहाँ से भी पूछते हैं, ठीक है। और लास्ट की बात की जाए तो इसको आप मिसलेनियस कह सकते हो, यह मिक्स्ड अप्रोच है इनका, ये कहीं से भी पूछ सकते हैं। जैसे इसमें पूछ सकते हैं मास कम्युनिकेशन से, हालांकि मास कम्युनिकेशन यहीं पे आ जाएगा टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन में ही, वहाँ से लोग पूछ सकते हैं, या फिर किसी न्यूज़ से पूछ सकते हैं, मीडिया से पूछ सकते हैं, किसी वेबसाइट से पूछ सकते हैं। कभी-कभी तो ये लोग पूछ देते हैं फुल फॉर्म, जैसे डी ए वी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, आप प्रीवियस ईयर देखोगे तो पूछा गया है, इसलिए आप देख लेना इसको, क्योंकि आप किस सब्जेक्ट के छात्र हैं हमें तो नहीं पता है, हमारे साथ तो मोस्टली इतिहास के छात्र जुड़े हुए हैं। तो चूंकि अब अलग-अलग शिफ्ट में एग्जामिनेशन होता है, तो मान लो किसी शिफ्ट में क्लासरूम कम्युनिकेशन से पूछ दिया गया तो हो सकता है आपके वाला में इससे पूछ दिया जाए, किसी में इससे पूछ दिया गया तो हो सकता है आपके वाला इसमें इससे पूछ दिया जाए। तो इस तरीके से आप एक-एक टॉपिक को कवर कर लेना। और इसमें और तो कुछ पढ़ना भी नहीं है, बस इतना ही पढ़ना ही है, टोटल इसका सिलेबस ही इतना ही है। तो यहीं से लोग सवाल करेंगे। तो आज हम लोग जो चर्चा करेंगे वह टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पे करेंगे, जहां से एक या दो या फिर कह सकते हो तीन सवाल भी बनने की संभावना होती है। यदि आप टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन को समझ जाते हो तो इसके बेस पे कम्युनिकेशन से आने वाले जो बेसिक सवाल हैं उसको भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। समझ में आ रही बात? तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। एक जो मैंने बताया कि बेसिक सवाल जो ये लोग पूछते हैं, क्या कम्युनिकेशन जो शब्द है उसकी व्युत्पत्ति हुई है लैटिन शब्द से, कम्युनिस, ठीक है, कम्युनिस, कम्यून शब्द से, जिसका मतलब होता है कॉमन, मतलब सामान्य। वह आप याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, लिख लीजिएगा, आपको जैसे भी करना हो आप कर लीजिएगा। उससे एक सवाल ये लोग पूछेंगे। आप हेडिंग दे दो टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन।
चूंकि हम लोग क्रैश कोर्स टाइप से बात कर रहे हैं, चूंकि क्रैश कोर्स ही हम लोग कर रहे हैं, तो इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा विस्तार में नहीं पढ़ेंगे। जहाँ से सवाल सॉल्व कर सकते हैं, जितना कॉन्सेप्ट है उसको समझ लेंगे, बस उससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप ज़्यादा लिखने की कोशिश मत करना। पहले नंबर पे बात करते हैं कम्युनिकेशन के बारे में। बताया गया है कि कम्युनिकेशन को कई आधार पे बांटा गया है, ठीक है। इ-, इसके आधार पे इतने प्रकार के कम्युनिकेशन है, इसके आधार पे इतने प्रकार के कम्युनिकेशन है। तो टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन में लगभग 15 से 20 प्रकार आते हैं, उन सभी को एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे। तो पहले का लिखिएगा classification on the basis of relationship element, यानी रिलेशनशिप के आधार पे यदि आपसे पूछा जाए कि रिलेशनशिप के आधार पे कम्युनिकेशन को कितने हिस्सों में बांटा गया है, तो वह मुख्य तौर पे 3 हिस्सा है। कितना हिस्सा है? 3 हिस्सा है। 3 नहीं, माफ करना, 4 लिख लेना, ठीक है, 4। इन चारों को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। पहला जो कम्युनिकेशन है वह है intrapersonal, intrapersonal communication. Intrapersonal, intra का मतलब होता है वन, इस बात को ध्यान रखो। इंट्रा का मतलब क्या होता है? वन, यानी कि एक आदमी जब संवाद करेगा तो एक तरफा संवाद होगा, वह खुद से ही संवाद करेगा, तो उस संवाद को क्या कहते हैं? इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन। यानी कि एक आदमी, जैसे अभी मैं अपने आप से ही बात कर रहा हूँ, कैमरा से बात कर रहा हूँ, ठीक, तो कैमरा कोई पर्सन नहीं है, तो मैं अपने ही वीडियो को देख रहा हूँ कैमरा में और शूट कर रहा हूँ, तो यह जो कम्युनिकेशन होगा इसको क्या बोलेंगे? Intrapersonal communication. जब एक व्यक्ति अपने आप से बात कर रहा हो तो उसको इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन कहेंगे। समझ में आ रही बात? समझ में आ रही ना? ठीक है। दूसरे नंबर पे लिखते हैं, और दूसरा है इम्पर्सनल। इम्पर्सनल और इंट्रापर्सनल लगभग सिमिलर है, लेकिन अंतर कहाँ पे आता है? यहाँ पर आदमी आत्ममंथन वगैरह से लेकर तमाम सारे, सॉरी माफ करना, यहाँ पर अकेले आप बात कर रहे हो, उसका कोई इंटेंशन नहीं है, आप ऐसे ही बात कर रहे हैं जैसे मन में हम लोग बुदबुदाते हैं, ठीक, या फिर कुछ भी बोल रहे हैं। कई लोग मन में गाली दे रहे होते हैं किसी को अपने अकेले में ही, ठीक, तो वह दरअसल इंट्रापर्सनल में आएगा। लेकिन इम्पर्सनल में वो चीज़ें आती हैं चल करके जहाँ पे आप किसी टॉपिक पे आत्ममंथन करते हो, ठीक है, अंदर ही अंदर चर्चा करते हो, ठीक है। जैसे लालू प्रसाद यादव से एक सवाल पूछा गया था, एक लड़की ने, एक स्टूडेंट ने सवाल पूछा था कि आप जब बहस चल रहा था संसद में तो आप सो क्यों गए थे आंख बंद करके? तो लालू प्रसाद यादव ने कहा था कि मैं सो नहीं गया था, मैं मनन कर रहा था, ठीक है। यह जो मनन की प्रक्रिया है ना, मनन भी एक प्रकार का संवाद है और इसी को बोलते हैं इम्पर्सनल कम्युनिकेशन। समझ में आएगी बात? इसमें क्या-क्या चीज आ सकता है? आत्ममंथन, चर्चा, मनन, चिंतन भी इसमें आ सकता है, ठीक। तो ये तमाम तरह के जो संवाद होंगे वह इम्पर्सनल कम्युनिकेशन कहलाएंगे। और तीसरे नंबर पे देखते हैं, तीसरा जो होता है वो एक होता है ट्रांसपर्सनल।
Transpersonal communication. Transpersonal क्या होता है, इसमें जब आप क्या करते हो, आध्यात्मिक बात, ठीक है, यह किससे रिलेटेड है, स्पिरिचुअलिटी से। जैसे आप ध्यान लगाते हो, ठीक है, सुबह सुबह उठ करके कई लोग ध्यान लगाते हैं, दस मिनट पंद्रह मिनट अपने बारे में ध्यान लगाना, प्रकृति के बारे में सोचना, आत्मा के बारे में, मरने मर जाएंगे तो क्या होगा, नहीं मरेंगे तो क्या होगा, तमाम तरह के जो संवाद हैं वह ट्रांसपर्सनल कम्युनिकेशन में आते हैं। तो मेरा ख्याल है कि समझ में आ गया होगा आपको बात कि तीनों जो है एक ही व्यक्ति बात कर रहा है। पहला में कोई भी इंटेंशन नहीं है, दूसरे में आत्ममंथन, चर्चा, मनन, चिंतन की बात हो रही है, और तीसरा जो है उसका संबंध आध्यात्म से है, स्पिरिचुअलिटी से है। लेकिन इन तीनों में कॉमन क्या है कि तीनों संवाद एक ही व्यक्ति कर रहा है, अपने आप से कर रहा है। ठीक, इसको मिटाते हैं और आगे चलते हैं। आगे देखो, इसमें आते हैं दूसरा जो लिखिएगा वो लिखिएगा इंटरपर्सनल। इंटरपर्सनल देखो दो शब्दों से बना है। इंटर का मतलब क्या होता है, दो, और यहाँ पर्सनल का मतलब क्या बोलते हैं, व्यक्तिगत। तो यहाँ पर्सनल का संबंध जो है व्यक्ति से है। जब दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे से संवाद कर रहे हो तो उस संवाद की प्रक्रिया को या फिर उस कम्युनिकेशन को इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहते हैं, कम्युनिकेशन की भाषा में। ठीक, इसमें और कुछ भी समझने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक देखोगे कि एक बेहतर चीज क्या है कि यह टू वे कम्युनिकेशन होगा। टू वे कम्युनिकेशन जो होता है हमेशा बेहतर होता है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, कम्युनिकेशन का जो बेसिक थ्योरी होता है वह टू वे कम्युनिकेशन ही होता है, क्योंकि वन वे कम्युनिकेशन उस तरीके से सफल नहीं हो पाता है। वहां पे आप सेंडर भी खुद होते हो, रिसीवर भी खुद होते हो, मैसेज इनकोड भी खुद करते हो, डिकोड भी खुद करते हो। लेकिन जब आप इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आएंगे तो यह टू वे कम्युनिकेशन होगा, और टू वे कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस है वो बहुत ही बेहतरीन प्रोसेस है, जहां पे आप सेंडर हैं या फिर आप रिसीवर हो सकते हैं। कोई बोल रहा है, आप सुन रहे हैं, फिर उसके सवालों पे आप रिएक्ट कर रहे हैं, तो यह एक बेहतर संवाद माना जाता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। जैसे एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड से बात करता है या फिर एक गर्लफ्रेंड अपने, अपने बॉयफ्रेंड से बात करती है, तो यह क्या है, यह इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन है। लेकिन फोन कट जाने के बाद जो भजन शुरू होता है ना, वो दरअसल इंट्रापर्सनल है। ठीक, समझ में आ रही बात? हाँ, आ गई होगी। ये वाला बात आप लोगों को बहुत समझ में आता है। मिटाते हैं, चलो समझ जाओ यार, कम्युनिकेशन से इजी चैप्टर ना ugc net paper one के सिलेबस में कोई है ही नहीं। ठीक है, बहुत मजा आता है इसमें। एक और लिखिएगा ग्रुप कम्युनिकेशन।
यह रिलेशनशिप के बेस पे ही चल रहा है, ठीक है। ग्रुप कम्युनिकेशन में क्या होता है कि एक व्यक्ति जो है, व्यक्तियों के जैसे मान लो 10 व्यक्ति, 20 व्यक्ति, 30 व्यक्ति, इस तरीके से, ठीक है। इसका लिमिटेशन एक है कि 100 के आसपास रहेगा, 100 से ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक है। तो एक व्यक्ति जब इतने सारे व्यक्तियों से बात कर रहा होता है तो इसको बोलते हैं समूह संवाद हिंदी में, और अंग्रेजी में ग्रुप कम्युनिकेशन बोलेंगे। लेकिन यही ग्रुप जब बड़ा हो जाएगा, यही ग्रुप जब बड़ा हो जाएगा और एक भीड़ हो जाएगा, ठीक, एक क्राउड हो जाएगा, इसको अंग्रेजी में रश भी बोलते हैं, ठीक। या फिर आप कह सकते हो कि एक मास, मास किसको कहते हैं, जहां पे अ ग्रुप ऑफ पीपल जिसमें बहुत सारे लोग हो, ठीक। तो जब ये मास हो जाएगा ना, भीड़ हो जाएगा, क्राउड हो जाएगा, रश हो जाएगा, और यहाँ पर बात करने वाला व्यक्ति एक ही रहेगा इस तरफ, और इस तरफ भीड़ है, तो इस कम्युनिकेशन को बोलेंगे मास कम्युनिकेशन, मास कम्युनिकेशन। तो यह चौथा टाइप था। तो ग्रुप कम्युनिकेशन भी समझ में आ गया होगा और मास कम्युनिकेशन भी। बेसिक अंतर क्या है, ग्रुप कम्युनिकेशन में लोगों की संख्या कम होती है और मास कम्युनिकेशन में लोगों की संख्या ज़्यादा होती है, क्योंकि इसका नाम ही है मास कम्युनिकेशन। एक चैप्टर, एक सवाल पूछा गया था प्रीवियस ईयर में, यदि वो मिल जाता तो मैं आपको दिखाता, रुक जाओ एक सेकेंड, चलो वो मिलेगा भी नहीं अभी। एक सवाल यह पूछा गया था पेपर वन में, आप देखोगे प्रीवियस ईयर में आपको मिल जाएगा कि एक चीन के नेता है माओ जेदांग, वह कल्चरल रिवॉल्यूशन ला रहे थे कहाँ पे, चीन में। तो वो अपने लोगों से बात कर रहे थे एक भीड़ से, तो पूछा गया था कि इस कम्युनिकेशन को क्या कहते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है वह ग्रुप कम्युनिकेशन तो कहलाएगा नहीं, इंट्रापर्सनल तो कभी हो ही नहीं सकता, इंटरपर्सनल हो ही नहीं सकता, इम्पर्सनल हो ही नहीं सकता, और ट्रांसपर्सनल तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। ट्रांसपर्सनल कौन वाला होगा, जो बुद्ध जो है ना, बोधि ट्री के नीचे जो बैठकर अपने आप से बात कर रहे हैं, वह ट्रांसपर्सनल कम्युनिकेशन में आएगा। लेकिन जब एक पॉलिटिकल लीडर एक रश से बात कर रहा है, एक भीड़ से बात कर रहा है, तो वह मास कम्युनिकेशन कहलाएगा। वह एक सवाल पूछा गया है, ठीक। जैसे मोदी जी हमेशा मास कम्युनिकेशन करते हैं, आप भी करोगे ना, आप जाओगे जब कॉलेज में पढ़ाने के लिए तो वह मास कम्युनिकेशन नहीं होगा, वह ग्रुप कम्युनिकेशन होगा। लेकिन आप कॉन्फ्रेंस में जब आप जाएंगे तो बहुत सारे लोग रहेंगे, तो वहाँ पे जो कम्युनिकेशन होगा वह मास कम्युनिकेशन के अंतर्गत काउंट किया जाएगा। मेरा ख्याल है कि इससे ज़्यादा उदाहरण देने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप समझ गए होंगे। आगे बात करते हैं, रिलेशनशिप के आधार पे हो गया। अब चैनल के आधार पे दो प्रकार का कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन में लिख लीजिएगा on the basis of channel, चैनल का मतलब क्या होता है? माध्यम। चैनल का मतलब क्या होता है? माध्यम। और माध्यम दो प्रकार का हो सकता है, एक माध्यम होगा लिखित और एक माध्यम होगा मौखिक। ठीक, तो चैनल के आधार पे मुख्यतः कम्युनिकेशन को दो हिस्सों में बांटा जाता है। एक लिखित बोल रहा हूं मैं, इसको आप कर लो वर्बल और नॉन वर्बल। वर्बल और नॉन वर्बल, इन दोनों को मैं समझाता हूं कि होता क्या है। देखो, वर्बल कम्युनिकेशन और नॉन वर्बल में क्या बेसिक अंतर है। वर्बल कम्युनिकेशन वो होगा जहां पे आप शब्द का इस्तेमाल करोगे, और शब्द आप लिख कर करो या फिर आप बोल कर करो, जहां पर आप शब्द का इस्तेमाल करोगे वह सभी का सभी कम्युनिकेशन वर्बल कम्युनिकेशन के अंतर्गत काउंट किया जाएगा। लेकिन वैसा कम्युनिकेशन जिसमें आप शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं और वह कम्युनिकेशन जारी रहता है, उस कम्युनिकेशन को नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। तो आप कहोगे कि कैसे बिना शब्द का कैसे संवाद हो सकता है? जैसे गांव में जैसे मम्मी चाय के लिए पूछती है तो आप बोलते हो ना, जैसे ठीक है इशारा कर देते हो, आप कुछ भी नहीं बोलते हो। ठीक, जैसे गांव में इसको स्लैंग्स वगैरह बोलते हैं कि आप इशारा कर करके आप काम चला लेते हैं, जहां पे आपको कुछ भी बोलना नहीं है। चलोगे इस तरीके का जो संवाद है ना, जहां पे हम लोग शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक, तो वो क्या कहलाएगा? अशाब्दिक। हिंदी में जो लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं अशाब्दिक। अ का मतलब नहीं, शाब्दिक का मतलब जहां पे शब्द का प्रयोग नहीं किया जाए। तो वैसा संवाद जहां पे शब्द का प्रयोग नहीं किया जाए उस संवाद को अशाब्दिक संवाद, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। और शब्द किस तरीके से यूज किया जा सकता है? लिख करके भी, बोल करके भी। जैसे अभी बोल कर मैं यूज कर रहा हूं तो ओरल कम्युनिकेशन है, ठीक, मौखिक संवाद है। लिख कर भी यूज करूंगा, जब यहाँ पे लिख कर कर रहा हूं तो यह लिखित संवाद कहलाएगा। तो एक बात आपको समझ में आ गया होगा कि वर्बल कम्युनिकेशन का दो प्रकार हो सकता है। दो प्रकार कौन-कौन हो सकता है? पहला जो होगा वह तो ओरल होगा और दूसरा जो होगा वो होगा रिटन होगा। ठीक, समझ में आई बात? तो ओरल में क्या होगा? ओरल में हम लोग शब्द को बोलकर इस्तेमाल कर रहे हैं। अरे जैसे मतलब बोल कर करते ना, अरे फलन में ये काम कर दो, इस टाइप से गांव में बोलते हैं ना, तो बोलकर जो संवाद होता है वो ओरल कम्युनिकेशन होगा। लेकिन लिखित जो संवाद होगा जहां पे हम लोग लिख कर, जैसे आप मेल, कई बच्चे मेल लिख करके भेजते हैं, या आप जैसे स्कूल कॉलेज में आप पढ़ रहे थे तो जो लव लेटर लिख करके भेजते थे वो क्या होता था, वो रिटर्न कम्युनिकेशन है। लेकिन जब मान लो नोटिस बोर्ड पे मिले और अपनी गर्लफ्रेंड से बात किए बिना लिखित संवाद को, तो वो ओरल कम्युनिकेशन कहलाएगा।
ठीक, ओरल कम्युनिकेशन, और ओरल क्या है, वर्बल का ही हिस्सा है। तो मेरा ख्याल है कि आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे भी लव स्टोरी जो है ना, शुरू यहीं से होता है, ओरल कम, पहले नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से, जहाँ पे शब्द वगैरह कुछ नहीं, एक दूसरे को देख रहे होते हैं और बात कर रहे होते हैं सपने में, वो सभी के सभी क्या है, non verbal communication. Non verbal से चल करके आता है फिर वर्बल की तरफ। वर्बल में आता है जब सफ़र, तो पहले आते हैं यहाँ पर बोलकर, ओरल कम्युनिकेशन, कि मतलब बोलते हैं कि तुम मुझे अच्छी लगती हो इस टाइप से ये वो। लेकिन पुराने ज़माने के जो आशिक होते थे वह ओरल वर्बल में कहाँ जाते थे, रिटर्न की तरफ, मतलब लिख कर दे देते थे, बोलने का हिम्मत ही नहीं होता था। आजकल तो लड़का लोग मुंहफट हो गया है, तो पहले ही बोल देता है नोटिस बोर्ड पे रोक करके, सुनो मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। ठीक, हमारे टाइम में ऐसा हुआ था कॉलेज में। उसके बाद क्या हुआ था ना, रिटर्न, फिर उसके बाद आदमी लिख करके देता है। ठीक, फिर व्हाट्सअप नंबर आया, फिर चैट वैट, ये सारा चीज़ क्या है, ये सब रिटर्न कम्युनिकेशन है। मेरा ख्याल है कि इतना काफ़ी है आपको समझने के लिए। रिटर्न कम्युनिकेशन में एक बात हमेशा ध्यान रखना, इससे आपसे सवाल फंसाते हैं लोग कि जैसे आप किसी को मेल भेज रहे हो, चैट कर रहे हो, तो वह किस प्रकार का संवाद है, तो वह वर्बल कम्युनिकेशन है। पहले ऑप्शन में देखेंगे वर्बल, उसके बाद वर्बल में यदि वो रिटर्न दिया रहेगा तो हम लोग रिटर्न पे आएंगे। समझ में आ गई बात? ठीक, आ गई ना, आ गई होगी। एक सवाल यह पूछा जाता है कि वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में या फिर रिटन और ओरल कम्युनिकेशन में सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, तो ऑब्वियस सी बात है रिटन कम्युनिकेशन का वेटेज ज़्यादा होता है। ब्रिटिशर्स जब हमारे यहाँ चल करके आए थे तो कोई भी यहाँ के लोग जाते थे बात करने के लिए, तो ऐसा नहीं कि वो लोग ओरल कम्युनिकेशन कर करके चले आते थे, नहीं, वो लोग लिखित रूप से लेते थे कि आप किस लिए मिलने आ रहे हैं, पर्पस क्या है, किस टॉपिक पे चर्चा करेंगे और किस टॉपिक पे चर्चा हुई, उन तमाम सारे चीज़ों को वो लोग लिखते थे, इसलिए उनके पास रिकॉर्ड्स बहुत हैं। समझ में आ रही बात? चलो मेरा ख्याल है कि आप समझ गए होंगे, इसको यहीं पे रोकते हैं। अच्छा, इसमें उदाहरण के तौर पे यदि आपसे पूछ दे कि अच्छा यह बताओ कि कोई व्यक्ति जो है टेलीफोन पे बात कर रहा है, ठीक, कई लोग होते हैं ना, आजकल एक टर्म यूज किया गया फोन पर्सन, फोन पर्सन। अब मतलब यूएस में एक ग्रुप है महिलाओं का, या फिर एक ग्रुप ऐसा तैयार होता जा रहा है जिनको वैसा लवर चाहिए जो फोन पे बात करे, ठीक है, मतलब मानसिक सुख दे, मतलब आप फोन पे ही बात करें, तमाम सारी बातें बस फोन पे ही हो रही है, फिजिकल प्लेजर नहीं। समझ में आ रही बात? तो वो जो संवाद होता है ना उसको क्या बोलेंगे, फोन पर्सन भी कहाँ पे चल करके आएगा, ओरल कम्युनिकेशन में, रिटर्न कम्युनिकेशन में नहीं आएगा। समझ में आ गई बात? चलो इसको यहीं रोकते हैं। वीडियो, अ, वीडियो से भी बात जो होगा ना वो इसी में आएगा। जैसे ये सब लिख लो, मान लो कि आप वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हो, रेडियो के माध्यम से बात कर रहे हो, कॉल के माध्यम से बात कर रहे हो, टेलीफोन के माध्यम से बात कर रहे हो, आप टीवी देख रहे हो उसके माध्यम से बात कर रहे हो, कॉन्फ्रेंस में जब बात कर रहे हो वेब कॉन्फ्रेंस के थ्रू, या फिर जूम पे जो मीटिंग हो रहा है उसके थ्रू बात कर रहे हैं, या फिर आप ऑनलाइन वीडियो देख रहे हैं उसमें संवाद जो हो रहा है वो सभी के सभी किस में आएगा, ओरल कम्युनिकेशन के अंतर्गत काउंट किया जाएगा। और बीच बीच में जब आवाज़ रुक जाता है, आप इशारा करते हो, किसी चीज़ को इशारा में जब बात करते हो, तो सभी के सभी संवाद नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के अंतर्गत काउंट किए जाएंगे, जहां पे शब्दों का इस्तेमाल हम लोग नहीं करते हैं। समझ में आ गई बात? चलो अब नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सा चीज आ सकता है। एक सेकेंड देख लो, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में लिख लेना बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, बॉडी लैंग्वेज लिख लीजिए। उसके बाद लिख लीजिए अपीयरेंस। अपीयरेंस का मतलब क्या होता है? बॉडी लैंग्वेज एक लिखिएगा आप। बॉडी लैंग्वेज से जब हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे हाथ हिला करके, ये तमाम सारी बातें जो है बॉडी लैंग्वेज में आएंगी। उसके बाद अपीयरेंस, अपीयरेंस से कैसे टॉक हो सकता है? अपीयरेंस का मतलब होता है वेशभूषा, ठीक है, वेशभूषा यानी आप किसी का कपड़ा लत्ता देख करके आप उसके संवाद को समझ जाते हो। जैसे मान लो कि वेस्टर्न व्यक्ति है तो वो अपने ड्रेस से आप पकड़ लेते हैं कि अच्छा ये यूरोपियन कॉन्टिनेंट का है। अमेरिके वाले को आप अलग तरीके से, रिलीजन वाले को अलग, किसी मतलब मान लो डिफरेंट रिलीजन का व्यक्ति है तो उनका जो पार्टिकुलर वेशभूषा है वह भी अपने आप में एक संवाद कर रहा होता है और वह भी इनडायरेक्ट संवाद है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। तो आप अपने आप समझ जाते हो कि इस तरीके का टोपी पहन रखा है, इस तरीके का कपड़ा पहन रखा है, इस तरीके का टीका लगा रखा है, तो फलाना रिलीजन का फलाना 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 है, ठीक। या अपीयरेंस के माध्यम से जो टॉक होता है ना, वह भी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के अंतर्गत काउंट किया जाता है। और तीसरे नंबर पे लिखिएगा टच के माध्यम से, जैसे हम लोग किसी से शेक हैंड करते हैं, हाथ मिलाना हो, पीठ थपथपाना हो, गले लगाना हो, ये जितने भी संवाद हैं यह भी एक तरीके का संवाद है और यह संवाद को क्या बोलते हैं? Non verbal communication. Non verbal का ही टाइप से इसको सभी को लिख लीजिएगा आप, ठीक है। चलो ये मेरे ख्याल से काफ़ी है आपको समझने के लिए। एक और लिखिएगा, इस जो अलग-अलग है उससे पूछा जाता है, काइनेसिक्स, ये सब टर्म है इसी का। काइनेसिक्स क्या होता है, ठीक है, स्पेलिंग सही है ना, सही होना चाहिए। काइनेसिक्स क्या है, काइनेसिक्स के बारे में लिखिएगा, यह गैर मौखिक या गैर शाब्दिक संचार का ही रूप माना जाता है। और इसको, इसमें क्या होता है कि जो बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से जो बात करते हैं, स्पेशली यदि आपसे यह पूछा जाए कि बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से बात करना एक संवाद है और इस संवाद को क्या कहते हैं, तो इसी को काइनेसिक्स कहते हैं। और यही टाइप किसका, किसका है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का ही यह एक प्रकार का, अ, टाइप्स है, एक प्रकार है उसका, किसका, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का। उसके बाद दूसरे नंबर पे लिखिएगा, दूसरे नंबर पे मेटा कम्युनिकेशन। मेटा कम्युनिकेशन एक प्रकार का कम्युनिकेशन होता है, मेटा कम्युनिकेशन को कहा जाता है कि अंतर्निहित संवाद, मतलब जिसको बोलते हैं ना एकदम अंदर ही अंदर उस बात को समझ जाना, एक दूसरे को हम लोग समझ जाते हैं, अंदर ही अंदर जो बात होती है इसको बोलते हैं, लिख, लिख लीजिएगा, टर्म लिखिएगा, बीनीथ द सरफेस, यानी सतह के नीचे, जैसे टेबल के नीचे से जो पैसा कमाते हैं, ठीक, डीएम साहब कमाते हैं ना, एसपी साहब, उसी तरीके से टेबल के नीचे से जो बात होती है ना उसी को बोलते हैं मेटा कम्युनिकेशन। जो अंतर्निहित होता है, जो कॉन्फिडेंशियल होता है, जो आपको दिख नहीं रहा होता है लेकिन वह संवाद हो रहा होता है। जैसे आप किसी के घर में जाते हैं, आप एज ए गेस्ट गए, ठीक, तो कोई आया, उनका बेटा आया और उसके बाद पिताजी ने बेटा को ऐसा मतलब इशारा किया कि अंदर ही अंदर आप समझे भी नहीं, और फिर पता चला दो मिनट बाद चाय आ गया। यह दरअसल अंतर्निहित संवाद है जो आपको समझ में नहीं आया लेकिन उन दोनों को समझ में आ गया। समझ में आ गई बात? मेटा कम्युनिकेशन इसी को कहते हैं। मेरा ख्याल है कि इससे ज़्यादा आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मेटा कम्युनिकेशन में ही एक डिफ, मतलब डिफेक्ट यह है इसमें यह कि मान लो कि आप मैसेज किसी को भेज रहे हो, तो चूंकि आप यहाँ पे बोल नहीं रहे हैं, लिख भी नहीं रहे हैं, ठीक, तो यहाँ पे क्या होता है कि जो आप मैसेज भेजना चाह रहे हैं, हो सकता है वो मैसेज हूबहू ऐसा ना पहुँचे, मैसेज डिस्टॉर्ट हो जाए, तो ऐसे संभावना होती है यहाँ पे मैसेज को डिस्टॉर्ट होने की। इसलिए इसका एक जो खामियां है, एक खामी जो है वह यह है कि यहाँ पर मैसेज डिस्टॉर्ट हो सकता है। और तीसरे नंबर पे लिखिएगा, वह लिखिएगा पैरालिंग्विस्टिक। पैरालिंग्विस्टिक, पैरालिंग्विस्टिक में आप लिखिएगा, यह भी एक प्रकार का कम्युनिकेशन है और इसमें यह इस प्रकार का कम्युनिकेशन है जिसमें हम लोग इस बात का ध्यान रखते हैं कि हम लोग किसी भी बात को कैसे कह रहे हैं, ठीक। जैसे मान लो कि कोई व्यक्ति किसी की आलोचना करता है तो उसके नकारात्मक चीज़ों को या फिर उनके अंदर जो कमियां हैं उसको बाहर निकालता है, जो उनके निगेटिव पॉइंट्स हैं उसको बाहर निकालता है। तो आलोचना जो करता है उनका कहने का तरीका अलग होता है, लेकिन सेम बात को यदि कोई अलग व्यक्ति कहता है और उनका कहने का लहजा अलग है तो वह आलोचना नहीं कहला करके निंदा कहलाएगा, जैसे किसी को गाली देते हैं। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो किसी बात को कैसे कहते हैं यह तय कौन करता है? Paralinguistic communication. समझ में आ रही बात ना? आगे लिखते हैं, ओक्यूलेसिक्स लिखिएगा, ओक्यूलेसिक्स। ऑक्यूलेसिक्स क्या होता है? यह एक ऐसा संवाद है जिसमें हम लोग आंख से बात करते हैं, या इस प्रकार का कम्युनिकेशन एक वैसा कम्युनिकेशन, एक वैसा संवाद या संवाद का संचार का एक वैसा प्रकार जिसमें हम लोग बात करने के लिए, संवाद करने के लिए अपने आंख का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, एक गाना है ना, आंख मारे ए लड़का आंख मारे, यही यही वाला है, ऑक्यूलेसिक्स वाला, मारे।
आगे बात करते हैं हम लोग, आगे लिखना एक अलग टाइप्स, और वो लिखिएगा एक अलग टाइप में लिखिएगा प्रॉक्सेमिक्स, ठीक है। प्रॉक्सेमिक्स का मतलब क्या होता है? प्रॉक्सेमिक्स भी एक प्रकार का संवाद है, और प्रॉक्स का मतलब होता है डिस्टेंस। यानी जैसे मान लो कि आप किसी के मीटिंग में गए हुए हो, ठीक, तो जैसे मान लो कि आप पीएचडी कर लोगे, आपको डिग्री मिलेगा, ठीक, तो कॉन्फ्रेंस होगा वहाँ पे, मान लो आए हैं प्रेसिडेंट, ऑब्वियस सी बात है कॉन्फ्रेंस वगैरह में प्रेसिडेंट जाते रहते हैं विश्वविद्यालय का, उनके बगल में कौन बैठेगा? वाइस चांसलर, ठीक। इस तरफ मान लो कि प्रो वाइस चांसलर है या फिर आपका डीन वगैरह कोई भी बैठ सकता है, ठीक है। तो इसमें एक संवाद जो होता है यह भी दरअसल कॉन्फिडेंशियल कम्युनिकेशन है, अंतर्निहित संवाद है। क्यों? क्योंकि यह इस बात को तय करता है कि किस व्यक्ति से कौन व्यक्ति कितनी दूरी पे बैठेगा। तो जैसे मान लो यहाँ पे वाइस चांसलर बैठा हुआ है, तो यहाँ पे एक संवाद छुपा हुआ है, और वह संवाद क्या है कि प्रेसिडेंट के बाद इस सभा में दूसरा व्यक्ति जो पावरफुल है वह वाइस चांसलर है। तो यह दरअसल अंतर्निहित संवाद है, यह कहीं पे लिखा हुआ नहीं कॉन्फ्रेंस में, यह आपको समझना है। तो डिस्टेंस के माध्यम से कम्युनिकेशन जो पहुंचता है आपके, आपके पास, जैसे आप किसी के घर पे मिलने के लिए जाते हो तो एक होता है कि बहुत अपना व्यक्ति, तो दोस्त आता है और दोस्त का दोस्त आता है, तो उससे उस तरीके का नहीं, उससे डिस्टेंस क्रिएट रहता है, डिस्टेंस मेंटेन किया जाता है। लेकिन जो अपना दोस्त होता है ना, उसको हम लोग साथ में हक करके भी सुलाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ को समझो, मेरा ख्याल है कि प्रॉक्सेमिक्स भी समझ में आ गया होगा। और अगला लिखिएगा इसी में क्रोनेमिक्स, क्रोनेमिक्स और ओल्फैटिक्स और गुस्टोरिक्स, तीन कम्युनिकेशन। क्रोनेमिक्स, ओल्फैक्टिक्स, ओल्फाटिक्स और गुस्टोरिक्स, यह तीन संवाद है। क्रोन का मतलब होता है, क्रोन जो टर्म है ना, इसका मतलब होता है टाइम, एक वैसा संवाद जिसमें समय का इस्तेमाल किया जाता हो, ठीक है। जैसे हम लोग समझते हैं ना, जैसे मान लो कि आप आ, पेपर प्रेजेंट करते हो, पीएचडी करोगे तो छः महीने बाद, एक साल बाद पेपर प्रेजेंट करना होता है प्रत्येक छः महीने पे। तो उसमें आप तय करते हो कि इतना बज के इतना मिनट पे ये वाला बोलना है, दो मिनट तक ये बोलना है, ती, तीसरे मिनट पे ये बोलना है, चौथे मिनट पे ये बोलना है, लास्ट में एंड ये करना है। तो आप एक वैसा संवाद करने जा रहे हो जहाँ पे हर एक पल पे आप अपने समय के अनुसार तय कर रहे हैं कि आपको क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है। तो यह जो संवाद होगा उसको क्रोनमिक्स बोलते हैं कम्युनिकेशन की भाषा में। यहाँ तक समझ में आ गई बात। ओल्फैटिक्स का मतलब क्या होता है?
कि जहाँ पर जैसे मान लो कि आप मार्केट से गुजर रहे थे, ठीक, या फिर आप अपने गर्लफ्रेंड से मिले और फिर मतलब इस टाइप का मान लो कि कोई स्प्रे है, जैसे फॉग है ना, फॉग चल रहा है आजकल बहुत, तो आप गले मिले ना तो आपको पता चला अच्छा उन्होंने कुछ बोला नहीं, लेकिन आप स्प्रे के माध्यम से, गंध के माध्यम से, महक के माध्यम से, सुगंध के माध्यम से एक संवाद हुआ, आपने समझ गया, आप महसूस कर लिए कि अच्छा ये फलाना कंपनी का स्प्रे है। समझ में आ रही बात? यह जो संवाद है ना, उस संवाद को ऑल्फैटिक्स बोलते हैं। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि जैसे मान लो घर में खाना बन रहा है और आप किचन में नहीं गए हैं, लेकिन आप धमक से पता कर लेते हो अच्छा अच्छा किचन में मम्मी ये बन रहा है क्या। यह संवाद जो है ना क्या है, ऑल्फैटिक्स कम्युनिकेशन है। समझ में आ गई बात? वो वाला आपको ये वाला समझने में ज़्यादा मजा आया होगा, हम समझ सकते हैं। गुस्टोरिक्स का मतलब होता है टेस्ट के माध्यम से कम्युनिकेशन, ठीक है, टेस्ट के माध्यम से बात करना। जैसे यहाँ पे तो सुगंध किचन में गए ही नहीं, यहाँ पे किचन में गए, टेस्ट करने के बाद बता रहे हैं, ठीक, वह भी एक संवाद है कि ये कड़वा है, बहुत नमकीन है, इस टाइप का जो भी चीज़ें हैं जो संवाद निकल करके आती हैं स्वाद के माध्यम से, चखने के बाद, उसको क्या बोलेंगे, गुस्टोरिक्स बोलेंगे। मेरा ख्याल है कि समझ में आ गया होगा, इसमें और कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, इसको रोक देते हैं यहीं पर, आगे बढ़ते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा पढ़ना है, आई मीन टाइप्स इसका बहुत है, बस थोड़ा सा और है उसको देख लेते हैं, तो फिर अलग से वीडियो करना पड़ेगा। Classification on the purpose, based on the purpose and style, क्या है, फॉर्मल और इनफॉर्मल, इस दो चीज को समझो, पर्पस और स्टाइल। पर्पस और स्टाइल के बेस पे दो प्रकार का कम्युनिकेशन होता है, एक होता है फॉर्मल और दूसरा होता है इनफॉर्मल। आप पता है अपने जीवन में फॉर्मल शब्द का इस्तेमाल 24 घंटा में एक दो बार जरूर करते होंगे। जैसे आपको कोई फ्रेंड कॉल कर दिया तो मान लो आपसे बहुत फॉर्मली कुछ पूछ रहा है, मतलब कि खाना खाए, ये किए वो किए, तो पता है आप लोग क्या बोलते हैं कि ज़्यादा फॉर्मल बनने की ज़रूरत नहीं है, इतना फॉर्मेलिटी नहीं निभाओ, ठीक है। यानी कि फॉर्मल कम्युनिकेशन जो होता है ना, जिसमें रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, इस बात को ध्यान रखना, रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, इसी को हिंदी में बोले कायदा होता है, कानून होता है, एक बाउंड्री होता है, ठीक, ये तीन चीज़ें हैं, इसको आप क्रॉस नहीं कर सकते हो फॉर्मल कम्युनिकेशन में। जैसे आप किसी कंपनी में काम करते हो तो आप अपने बॉस से जब मिलने जाते हो ऑफिस में, तो वो फॉर्मल कम्युनिकेशन होता है, एक लिमिटेशन होता है, एक दायरा होता है और आप उसी में बात करते हैं, एक टॉपिक होता है, एक विषय होता है, उससे ज़्यादा आप चर्चा नहीं कर सकते हैं। जैसे आप प्रोफेसर से मिलने जाते हैं तो आप प्रोफेसर से जब तक आपका ट्यूनिंग बढ़िया नहीं बना है, एकदम चाय वाय पीने वाला, तब तक आप जब ऑफिस में मिलने जाएंगे तो बहुत फॉर्मल कम्युनिकेशन होगा। और बताओ कैसा चल रहा है पढ़ाई लिखाई, ठीक है, उस पर ही चर्चा होगा। ये सारे के सारे जो संवाद है ना वो फॉर्मल कम्युनिकेशन है। समझ में आ रही बात? दूसरे उदाहरण से समझते हैं। जैसे कॉलेज में हम लोग प्रेम कहानी से इसको समझते हैं कि एक लड़का जब एक लड़की से मिलता है और उसको प्यार वगैरह होता है, ठीक है, जो भी चीज़ें हैं, तो शुरुआती दौर का जो कम्युनिकेशन है ना उसका तीन फेज है। जैसे एक तो है इनिशियल फेज लव का, एक है मैच्योर फेज और एक है डिक्लाइन फेज। तो इनिशियल फेज का जो कम्युनिकेशन है ना वो बहुत फॉर्मल है, ठीक, एकदम मतलब यहाँ पे तो सात खून माफ है, जो लड़की विषय तय करती है उसी के अकॉर्डिंग लड़का बात करेगा, बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल, इतना नियम कानून बाउंड्री में बंद करके काम करेगा जिसका कोई मतलब ही नहीं है। मतलब ठीक है, ये ऐसा ही होना चाहिए, लेकिन यह सिर्फ इनिशियल फेज तक काम करता है। तो शुरुआती दौर का जो कम्युनिकेशन है वो फॉर्मल कम्युनिकेशन है, ठीक। और फॉर्मल कम्युनिकेशन का एक लॉस यह होता है कि सामने वाला व्यक्ति जिसका वेटेज ज़्यादा है वह आपके ऊपर हावी हो जाता है, ठीक। तो आपके ऊपर जब हावी हो जाएगा फॉर्मल कम्युनिकेशन में तो बहुत सारा चीज़ जो मन में भाव चल रहा है वो आप कहीं नहीं पाएंगे। जैसे एक बाप और एक बेटे के बीच में अक्सर फॉर्मल कम्युनिकेशन होता है, लेकिन एक माँ और एक बेटे के बीच में या फिर माँ और बेटी के बीच में जो संवाद होता है वह इनफॉर्मल भी हो जाता है। समझ में आ रही बात? तो फॉर्मल कम्युनिकेशन में क्या हो सकता है कि कोई व्यक्ति अपना अथॉरिटी जमा सकता है, अथॉरिटी दिखा सकता है, अपने पावर का मिसयूज कर सकता है। और लॉस जो कहने वाला है उसको लॉस यह होगा कि बहुत सारा बात जो है अपने मन में चल रहा है, जेहन में चल रहा है, दिल में चल रहा है, उसको कहीं नहीं पाया, तो संवाद पूरी तरीके से नहीं होता है। तो फॉर्मल कम्युनिकेशन का कुछ फायदा है और कुछ लॉस भी है। फायदा आपको समझ में आ गया होगा। फायदा यह है कि आप बात करते हो एक नियम कानून एक दायरे में, तो दिक्कत नहीं आता है। दूसरी बात, फॉर्मल कम्युनिकेशन में लिख करके भी बात करना होता है। कभी-कभी आप प्रिंसिपल के पास जा रहे हैं, मान लो कि आप एक कॉलेज में एक प्रोफेसर हो, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं आप, ठीक, आप एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन करवा रहे हैं, आपको सेमिनार हॉल बुक करवाना है, किसका? कॉलेज का। तो आप क्या करेंगे, क्या प्रिंसिपल को जाकर सीधा कह देंगे कि ये दो हज़ार रुपये लीजिए, अगले दिन ये हॉल बुक है, ये कर लेंगे वो कर लेंगे, ऐसा करेंगे आप? नहीं करेंगे। आप एक लिखित रूप से आप एक सूचना पहुंचाएंगे कि फलाना प्रोफेसर आ रहे हैं और इतना तारीख को इतना बजे से इतना बजे तक हमें हॉल चाहिए, उसमें हम लोग प्रोग्राम करवा रहे हैं। हालांकि आप उस इंस्टीट्यूशन का पार्ट हैं, उसके बावजूद आप फॉर्मल कम्युनिकेशन कर रहे हैं।
समझ में आ रही बात? इसी को बोलते हैं फॉर्मल कम्युनिकेशन, नियम कानून और लिखित तौर पे ही बात होता है। तो इसका क्या होता है, एक परमानेंट रिकॉर्ड होता है। तो आप जो भी फॉर्मली बात की हो वह भविष्य में यदि आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो। जैसे ब्रिटिशर्स से भारतीय लोगों का जो संवाद था फॉर्मल कम्युनिकेशन था, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, आज़ादी के बाद, आज़ादी के कुछ साल पहले से ही लेडी माउंटबेटन और नेहरू के बीच जो संवाद होने लगा था, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन भी होने लगा था। समझ में आ रही बात? आ रही है ना? आ रही है। चलो, ऐसे भी होता है, एक उदा एक उदाहरण से और समझते हैं। जैसे आप पीएचडी करने जा रहे हैं तो आपके गाइड से जो शुरुआती दौर में बात होता है ना, बहुत फॉर्मल, मैम कौन सा किताब पढ़ें, मैम गुरुजी कौन सा किताब पढ़ें, ये जितना भी संवाद है ना बहुत फॉर्मल कम्युनिकेशन है। लेकिन जब धीरे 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 ट्यूनिंग बनते जाती है तो आप इनफॉर्मल हो जाते हो। और इनफॉर्मल में आप क्या, आपका बच्चा रो रहा है, मैम ये कौन है, ये क्या है, इसका क्या नाम है, चाय पीने चलते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, बैठते हैं, कैसे शादी हुआ था आपका, अच्छा कैसे भगा कर लाए थे अपने पति को, और डीएम साहब को भगा लिए, ये तमाम तरह के जो संवाद है ना, ये सभी के सभी इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। तो लव का भी इनिशियल फेज जो है वह फॉर्मल कम्युनिकेशन से गुजरता है, और मैच्योर और डिक्लाइन फेज जो है इसमें पूरा इनफॉर्मल टॉक होता है। पूरा मतलब कहानी कहो कि तुम गई थी तो कौन सा ड्रेस पहन करके गई थी, और उस ड्रेस पहन करके जा रहे थे तो पता है चार लड़कों ने ये कहा सड़क पे, और फिर बोला आहा क्या खूबसूरत लग रही है। ये तमाम तरह के जो संवाद है ना, ये क्या है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। मेरा ख्याल है कि इसमें आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, समझने की ज़रूरत थी, और आप समझ गए होंगे। एक सवाल जो पूछा जाता है आपसे कि इनफॉर्मल कम्युनिकेशन को क्या कहते हैं, ग्रेप वाइन। ग्रेप वाइन वो नहीं है, आप अंगूर से शराब वाला समझ रहे हो क्या, ग्रेप वाइन एक अलग टर्म है, ठीक है, ग्रेप वाइन। और उलट के पूछा जाता है कि ग्रेप वाइन किस तरीके का कम्युनिकेशन होता है, तो इनफॉर्मल होता है। बस ये दो चीज़ याद रखना, इसको हटाते हैं हम लोग। और लास्ट चलते हैं हम लोग, और लास्ट का लिखना डायरेक्शन के आधार पे, डायरेक्शन के आधार पे तीन प्रकार का कम्युनिकेशन होता है। पहला जो होता है वो होता है हॉरिजॉन्टल, और दूसरा जो होता है वो होता है वर्टिकल, और तीसरा जो होता है वो होता है डायगोनल। इन दोनों को ऐसे स-, इन तीनों को हम लोग एक साथ समझने की कोशिश करते हैं, तभी आप समझ पाएंगे। कंपैरेटिव स्टडी इसलिए हम लोग करते हैं ना कि चीज़ें ज़्यादा समझ में आ सके, तो हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं। उदाहरण के तौर पे आप किसी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, ठीक, कॉलेज में तीन प्रकार का पोस्ट है प्रोफेसरों के बीच में। पहला जो है वो है प्रोफेसर का, प्रोफेसर तीन प्रकार के होते हैं ना, असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और एक प्रोफेसर। तो एक पोस्ट है प्रोफेसर का और एक होता है एचओडी का, हेड ऑफ डिपार्टमेंट जो सीनियर प्रोफेसर है, और तीसरा है प्रिंसिपल का, जो तमाम प्रोफेसर्स का मतलब कह सकते हो कि एडमिनिस्ट्रेटिव चीफ है कॉलेज का। ठीक, तो तीन पोस्ट हैं, तीनों जो है यदि हायरार्की में देखेंगे तो सबसे नीचे प्रोफेसर है, बीच में एचओडी है और सबसे ऊपर प्रिंसिपल है। ठीक, तो तीनों का पद अलग-अलग है और तीनों का कद भी अलग-अलग है। ठीक, तो प्रोफेसर की तरह और भी कॉलेज में कई प्रोफेसर होंगे, है ना। तो एक प्रोफेसर जब अपने ही समकक्ष दूसरे प्रोफेसर से बात करेगा, अपने ही पद और कद वाले व्यक्ति से बात करेगा, तो वह हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन कहलाएगा। समझ में आ रही बात? आ रही है नहीं आ रही है? आ रही होगी। उसी तरीके से जब एक एचओडी अपने ही दूसरे एचओडी से बात करेगा अपने पद एवं कद के अकॉर्डिंग, तो वह भी क्या कहलाएगा? Horizontal communication. और एक प्रिंसिपल जब दूसरे कॉलेज के प्रिंसिपल से बात करेगा तो यह भी क्या कहलाएगा? हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। यानी हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन वह संवाद होता है जिसमें एक पद वाला व्यक्ति अपने ही समकक्ष पद वाले व्यक्ति से बात करता है। समझ में आ रही बात? जैसे एक जेआरएफ निकाला हुआ अभ्यर्थी यदि दूसरे जेआरएफ निकाले हुए अभ्यर्थी से बात कर रहा है तो यह कौन सा संवाद होगा? यह संवाद हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन होगा। लेकिन इस केस को पलट करके देखें और एक जेआरएफ निकाला हुआ अभ्यर्थी और एक नेट निकाले हुए अभ्यर्थी से बात करेगा तो यह जो संवाद होगा वह कौन सा होगा? वर्टिकल कम्युनिकेशन होगा, जहां पे एक व्यक्ति ऊपर है और दूसरा व्यक्ति नीचे है, और तीसरा व्यक्ति वह है जो अभी अपीयरिंग में है, जो ना नेट निकाला है ना जेआरएफ निकाला है। ठीक, समझ में आ रही बात? और वह तीनों के बीच में जो संवाद होगा ना उसको डायगोनल कहते हैं। इसको आगे समझते हैं। ठीक है, इसको मेरे ख्याल से हॉरिजॉन्टल आप समझ गए होंगे, या इसमें और उदाहरण दें, एक उदाहरण से और समझते हैं। जैसे मान लो डीएम साहेब, एक डीएम साहब से बात कर रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल होगा। ठीक, डीएम साहब, अब मान लो यहाँ कमिश्नर साहब है, कमिश्नर साहब से बात करें, हॉरिजॉन्टल होगा। इसलिए आप देखोगे कि एक देश का प्रधानमंत्री दूसरे देश के प्रधानमंत्री के साथ बात करता है, एक देश का राष्ट्रपति दूसरे देश के राष्ट्रपति से बात करता है, उसी को बोलते हैं हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन इसलिए, अ, लाया जाता है ताकि कोई भी व्यक्ति अपने आप को ऊपर या अपने आप को नीचा ना समझे। समझ में आ गई होगी बात, इसमें और कुछ उदाहरण देने की जरूरत नहीं है।
अब हम लोग यह समझते हैं वर्टिकल कम्युनिकेशन को। वर्टिकल कम्युनिकेशन क्या है, जिसमें एचओडी है और कौन-कौन था, प्रिंसिपल था, मान लो एचओडी और प्रोफेसर को ही लेकर के चलते हैं, तो एचओडी और प्रोफेसर के बीच में जो बात होगा वह कौन सा कम्युनिकेशन होगा, वह वर्टिकल कम्युनिकेशन होगा। एक ऊपर है और एक नीचे है, ठीक है, एक ऊपर है या एक नीचे है। जैसे डीएम साहेब और एसडीएम साहेब के बीच में जो बात होगा उसको क्या बोलेंगे, वर्टिकल कम्युनिकेशन, ठीक। और एसडीएम साहेब और एडीएम साहेब के बीच में जो बात होगा, सॉरी माफ करना, एसडीएम और बीडीओ के बीच में जो बात होगा उसको क्या बोलेंगे, यह भी वर्टिकल कम्युनिकेशन में आएगा। तो इसी तरीके से हायरार्की मेंटेन होते होते नीचे तक आ सकता है। उसी तरीके से एक प्रिंसिपल और एक एचओडी के बीच में बात होगा, यह कौन सा होगा, वर्टिकल कम्युनिकेशन। एक एचओडी और एक प्रोफेसर के बीच में जो होगा वह भी वर्टिकल कम्युनिकेशन है। एक प्रोफेसर के बीच में एक असिस्टेंट प्रोफेसर के बीच में बात होगा, यह भी वर्टिकल है, ठीक। एक असिस्टेंट प्रोफेसर और एक जेआरएफ अभ्यर्थी जो रिसर्च स्कॉलर है उसके बीच में जो बात होगा वह भी वर्टिकल कम्युनिकेशन है। और एक जेआरएफ अभ्यर्थी और एक स्टूडेंट के बीच में जो बात होगा यह भी वर्टिकल कम्युनिकेशन है। तो वर्टिकल कम्युनिकेशन में एक ऊपर वाला व्यक्ति एक नीचे वाले व्यक्ति से बात करता है या फिर एक नीचे वाला व्यक्ति एक ऊपर वाले पद वाले व्यक्ति से बात करता है, इसी को वर्टिकल कम्युनिकेशन कहते हैं। मेरा ख्याल है कि आप समझ गए होंगे। तीसरे नंबर पे बात करते हैं और वह है डायगोनल कम्युनिकेशन। डायगोनल आप समझे हो, जैसे आप पढ़े होगे ना मैथ, ठीक है, तो इस तरीके से मान लो एक रेक्टेंगल है, इसमें जो यह जो रेखा होता है ना सबसे लंबी वाली रेखा, इसी को डायगोनल बोलते हैं। तो डायगोनल में देखते हो जैसे इसको मिलना है तो एक नियम कानून को फॉलो करेगा और इससे मिलने के लिए इसको इस रास्ते से आना होगा। लेकिन डायगोनल जो है कहीं से कहीं भी जा सकता है, किसी से कभी भी किसी से भी बात कर सकता है, उसके लिए कोई नियम कानून नहीं है। तो डायगोनल कम्युनिकेशन वह होता है जहां पे एक स्टूडेंट जो है, स्टूडेंट, प्रोफेसर, एचओडी और प्रिंसिपल, वर्टिकल कम्युनिकेशन जब होता तो स्टूडेंट प्रोफेसर से बात करता, ठीक, प्रोफेसर एचओडी से करता और एचओडी प्रिंसिपल से करता। लेकिन जब डायगोनल कम्युनिकेशन आएगा तो इसमें स्टूडेंट के पास पूरा अधिकार है कि डायरेक्ट वो प्रिंसिपल से बात कर सकता है, डायरेक्ट वो एचओडी से भी बात कर सकता है, डायरेक्ट वो प्रोफेसर से भी बात कर सकता है। यह जो कम्युनिकेशन होता है यह डायगोनल कम्युनिकेशन होता है, ठीक। यानी कि एक नीचे का अधिकारी, एक नीचे का ऑफिसर सबसे बड़े अधिकारी से बात कर सकता है, उसको बीच में किसी भी व्यक्ति का, किसी भी अधिकारी का सहारा लेने की जरूरत नहीं है।
समझ में आ गई बात? तो यह हॉरिजॉन्टल भी समझ में आ गया होगा, वर्टिकल भी समझ में आ गया होगा और डायगोनल कम्युनिकेशन भी समझ में आ गया होगा। तो संवाद के टोटल इतने प्रकार थे। मेरा ख्याल है कि एक एक प्रकार आपको समझ में आ गया होगा। आज के लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप ऐसे ही बने रहिए और तमाम सारे नए दोस्तों को हमारे चैनल पर जोड़िए ताकि उन्हें भी पढ़ाई का फ़ायदा हो सके और उन्हें भी जेआरएफ मिल सके, आपकी तरह वो भी रिसर्च स्कॉलर बन सके और इस देश के सकारात्मक विकास में अपना सकारात्मक योगदान दे सके। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहिए। Thank you.